Hey everyone, welcome back to my YouTube channel the Bengal trader. आशा करता हूँ आप सब अच्छे होंगे, ठीक होंगे। चलिए आज का टॉपिक शुरू करते हैं। आज हम फटाफट से डिस्कस करेंगे कल यानी बुधवार के दिन पे, जो कि है फिफ्थ अप्रैल को हम किस तरह से बैंक निफ्टी और निफ्टी में ट्रेड कर सकते हैं, कौन सा इंपॉर्टेंट लेवल्स होने वाला है। बहुत शॉर्ट और बहुत कॉम्पैक्ट में हम डिस्कस करेंगे, ज़्यादा टाइम नहीं लूंगा मैं आप लोगों का, पाँच से छः मिनट दीजिए, बहुत इजीली आप लोगों को समझ में आ जाएगा कौन सा लेवल्स होने वाला है। ठीक है, ओके, फटाफट से एक बार चार्ट पे देख लेते हैं। देखिए बैंक निफ्टी अगर हम थोड़ा सा डेली चार्ट पे देखेंगे तो कहीं ना कहीं एक डब्ल्यू पैटर्न बनाने की कोशिश में है। कोशिश क्या, मैं तो बोलूंगा कि बना भी दिया है, लेकिन अभी थोड़ा सा अपर लेवल पे इसको रेजिस्टेंस मिल सकता है। देखिए यहाँ पे कोई डबल बॉटम बोलेगा, कोई डब्ल्यू बोलेगा, कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पे एक ब्रेकआउट मिल गया है उसको, बैंक निफ्टी को। ब्रेकआउट होने के बाद मैं जो एक्सपेक्ट कर रहा था, दो दिन से हमें इसलिए ट्रेड नहीं मिला, एक दिन तो अच्छा खासा हाथ से चला गया है ट्रेड, नेक्स्ट दिन थोड़ा सा रिट्रेसमेंट चाहिए था, वो चीज़ किया नहीं, फिर भी जाके अपर एंड में क्लोज कर दिया है। तो अब कहीं ना कहीं बैंक निफ्टी आप देख सकते हैं यहाँ पे एक रेजिस्टेंस के सामने खड़ा हुआ है। ठीक है, अब नेक्स्ट दिन कैसे ओपनिंग होता है वो बहुत इंपॉर्टेंट हो जाएगा बैंक निफ्टी को ट्रेड करने के लिए। थोड़ा सा हम एस जी एक्स देख लेते हैं कहाँ पे एस जी एक्स कहीं ना कहीं हमें अभी इंडिकेट कर रहा है, पॉजिटिव ओपनिंग इंडिकेट कर रहा है, तो ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, ये रात में चेंज भी हो जाएगा, तो इसको देख के हम सोली डिसीजन नहीं लेंगे, तो हम एक बार लेवल्स डिस्कस कर लेंगे। बैंक निफ्टी का अभी जो ट्रेंड फिलहाल हो गया है वो कहीं ना कहीं थोड़ा सा आप देख सकते हैं मूविंग एवरेज के ऊपर जाके क्लोज दिया है। तो मैं हमेशा आपको क्या बोलता हूँ, मूविंग एवरेज एक ऐसा चीज है जहां से प्राइस रिएक्ट करना बहुत ज्यादा कोशिश करेगा। मतलब अगर ये एक मूविंग एवरेज है तो या तो यहाँ से ब्रेक करके निकल जाएगा या फिर यहाँ से जल्दी से जल्दी वो नीचे आ जाएगा। तो यहाँ पे जितना टाइम बिताना वो नहीं चाहता मूविंग एवरेज के सामने। आप कहीं पे भी देखेंगे मूविंग एवरेज को सटाक से तोड़ दे रहा है या रिवर्स आ जा रहा है या रिवर्स आ रहा है, तोड़ दे रहा है, तो इसी तरह का चीजें होता है। तो 50 मूविंग एवरेज के ऊपर जाके क्लोज कर दिया है, तो नेक्स्ट सिनेरियो क्या हो सकता है, अगर आज का डे लो, जो लास्ट दिन का डे लो है, उसके नीचे मार्केट निकल गया एक बार, तो हमें बहुत अच्छा एक शार्प सेलिंग नीचे की तरफ आ जाएगा। और अगर कल का आज का डे हाई के ऊपर ऊपर निकल गया तो कहीं ना कहीं ये गैप फिलिंग के लिए मार्केट धीरे धीरे जा सकता है। और एक चीज, जब भी बुल मार्केट होता है, जब भी बाइंग मार्केट होता है, तो हमें एंट्री करने का मौका कम मिलता है, तो इसमें पछताने की कोई बात नहीं है। क्योंकि क्या है ना, मार्केट जब ऊपर के साइड जाता है तो गैप अप खुल के साइडवेज, गैप अप खुल के साइडवेज, थोड़ा नीचे आके फिर बाइंग, ऐसे ही जाता है। सेलिंग मार्केट पे हमेशा ऑप्शन बायर्स को ज्यादा मजा आता है। तो आपसे अगर ट्रेड मिस हो रहा है तो दिल दुखाइए मत, आने वाले टाइम में बहुत ट्रेड आ जाएगा। क्यों? क्योंकि अभी इंडिया विक्स फिर से ग्यारह बारह आ गया है, फिर दस बारह जब आएगा फिर हम ट्रेड लेंगे, फिर वो सोलह सत्रह चला जाएगा, ऐसे ही होता रहेगा मार्केट हमेशा। तो इसमें कोई दुख की बात है नहीं, ठीक है, ओके। तो अब हम एक बार लेवल्स देख लेते हैं। मैं इसको पहले इस चीज़ को एक बार मार्क कर देता हूँ, ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ हो जाएगा हमारे लिए, और फिलहाल ये वाला चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। अब पंद्रह मिनट का चार्ट पे जाके देखेंगे क्या क्या चीज़ें हो रहा है। देखिए मैंने आप लोगों से लास्ट दिन भी कहा था ये बहुत एक इंपॉर्टेंट जोन है, यहाँ पे बैंक निफ्टी आके एक बार रिएक्ट करेगा। क्यों? क्योंकि यहाँ से शार्प सेलिंग आया था। आप देख सकते हैं बैंक निफ्टी यहाँ पे आया, बहुत लास्ट पे आया, इसलिए ज्यादा रिएक्शन नहीं आया। तो नेक्स्ट दिन अगर इसको तोड़ के नीचे आता है ना तो बहुत मजा आएगा। और एक चीज आप अगर ध्यान से बैंक निफ्टी का पंद्रह मिनट का चार्ट देखेंगे तो आपको कहीं ना कहीं इस बार एक बहुत अच्छा एक ट्रेंड लाइन दिखेगा कि बैंक निफ्टी इस ट्रेंड लाइन को रिस्पेक्ट कर रहा है। तो यहाँ से हमें क्या अंदाजा आ जाएगा कि बैंक निफ्टी के लिए बेस्ट सिचुएशन अगर फ्लैट ओपन होता है तो। क्यों? क्योंकि फ्लैट ओपन होगा तो इधर साइड हो सकता है, या तो ब्रेक कर दे या ट्रेंड लाइन के नीचे आ जाए, तो दोनों साइड का हमें ट्रेड मिल सकता है, तो हम उसके लिए रेडी रहेंगे। तो याद रखिए ये वाला लेवल कौन सा है, मैं एक बार मार्क कर देता हूँ। ये फ्लैट ओपनिंग के लिए मैं बोल रहा हूँ forty eight thousand, forty thousand eight hundred and fifty, ठीक है, eight hundred and forty, okay, forty thousand eight hundred and forty. अगर बैंक निफ्टी फ्लैट ओपन होता है, हम वेट करेंगे, पंद्रह मिनट का एक कैंडल क्लोज करेगा फोर्टी एट फोर्टी के ऊपर, और जैसे उसके ऊपर निकलेगा हम बाई कर लेंगे। ओके, पंद्रह मिनट का एक कैंडल क्लोजिंग देगा फोर्टी थाउजेंड एट फोर्टी के ऊपर, और उसके ऊपर जैसे निकलेगा हम बाई करेंगे। डेलो का एसएल हमारा टारगेट कहीं ना कहीं फोर्टी वन थाउजेंड तक का आ जाएगा फर्स्ट टारगेट, ठीक है, फोर्टी वन थाउजेंड टू हंड्रेड तो ये एकदम अल्टीमेट लेवल है, लेकिन कहीं ना कहीं बैंक निफ्टी ट्राई करेगा इस जोन के आसपास जाके एक बार रजिस्ट लेने का, जो कि है forty one thousand eighty, forty one thousand ninety, ठीक है। ये अल्टीमेट गैप फिलिंग का टारगेट जरूर है, लेकिन हम उसका अकॉर्डिंगली बैंक निफ्टी का जो ये छोटा मोटा जो एक बार इसको सपोर्ट मिलेगा वो जगह पे हम एक बार प्रॉफिट बुकिंग की ट्राई करेंगे, ठीक है। क्या है ना, मेन टारगेट तो अलग हो जाता है, लेकिन अगर आपको आपका मेन टारगेट के पहले कोई गड्ढा दिख रहा है तो एक बार बेटर है कि आप गाड़ी का स्पीड स्लो कर लीजिए, थोड़ा सा काट के निकल जाए। मतलब अगर यहाँ पे जाके थोड़ा देर रुकेगा, अगर हमारा प्रॉफिट पे आ रहा है तो हम एक बार बुक करेंगे, फिर निकलेगा, फिर ले लेंगे, ठीक है। ओके, ये मैंने बता दिया आप लोगों का। अगर फ्लैट ओपनिंग हो के, एक सेकेंड, हाँ, ये मैंने आप लोगों को बता दिया, अगर फ्लैट ओपनिंग होने के बाद फोर्टी थाउजेंड एट फोर्टी के ऊपर जाके एक पंद्रह मिनट का कैंडल क्लोज करता है तो हम बाई साइड का एक ट्रेड ले लेंगे। ओके, कोई दिक्कत नहीं है। इनकेस अगर फ्लैट ओपन होने के बाद क्लोज नहीं करता कैंडल या फिर ऊपर ही नहीं जाता तो हम क्या करेंगे, हम वेट करेंगे इस ट्रेंड लाइन का। अगर इस ट्रेंड लाइन के बीच रहेगा तो नो ट्रेडिंग हो जाएगा। इस ट्रेंड लाइन के नीचे आके एक कैंडल क्लोज कर देगा, उसके नीचे निकलेगा आप ले सकते हैं एक बार, या फिर आप रिटेस्ट का वेट कर सकते हैं, या फिर आप तुरंत क्लोजिंग के बाद ही ले सकते हैं। याद रखिए कैंडल जैसे इसके नीचे क्लोज कर देगा तो हमारे लिए क्या चीजें आसान हो जाएगा देखना कि नंबर वन बाइंग मोमेंटम अभी खत्म हो गया है, नंबर टू सेलर्स अभी रेडी हो रहे हैं, और नंबर थ्री क्या हो जाएगा, एक PRICEACTION आ जाएगा, हम सेलिंग कर देंगे, ठीक है। मतलब क्या हो गया, ट्रेंड लाइन के नीचे क्लोज करना ही मतलब ट्रेडिंग नहीं होता है। ट्रेंड लाइन के नीचे कैंडल क्लोज कर देना का मतलब होता है जो ऑपोजिट साइड का ट्रेंड था वो अब खत्म हो चुका है मेनली, अब वो ट्राई करेगा कि नीचे आने का। ये निफ्टी में हुआ है, मैं आपको लोगों के साथ वो डेमो में भी दिखाऊंगा, ठीक है। पहले हम बैंक निफ्टी का देख लेते हैं। तो इनकेस अगर नीचे ट्रेंड लाइन आके क्लोज करता है, थोड़ा सा वेट कीजिए। सेफ ट्रेडर्स कोई PRICEACTION का वेट कीजिए, जैसे ही कोई PRICEACTION बना के नीचे तोड़ता है तो आप सेल कर दीजिए। या जो लोग एग्रेसिव ट्रेडर्स है वो क्या वेट करेंगे, एक छोटा सा रिटेस्ट का, जैसे ही कैंडल क्लोज होने के बाद रिटेस्ट करके उस कैंडल का लो को तोड़ेगा, आप वहां पे एक बार ट्रेड ले लेंगे, आपको दिखेगा एक मोमेंटम में आ रहा है, उसके बाद PRICEACTION बना सकता है, ठीक है। तो ये चीज फ्लैट ओपन होकर नीचे आने का, मा, माफ करूंगा, मतलब माफ कीजिएगा मुझे, क्योंकि ये ट्रेंड लाइन डायनामिक है तो कोई लेवल निकल के नहीं आ रहा है, जो जैसे खींचेगा कोई ऐसे खींच सकता है, कोई ऐसे खींच सकता है, तो इसलिए ट्रेंड लाइन को मेनली सेंटीमेंट को समझ लेना है बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है, ठीक है। तो ट्रेंड लाइन के नीचे एक क्लोजिंग देगा, उसके बाद एग्रेसिव प्लेयर्स थोड़ा वेट करेंगे, थोड़ा सा रिटेस्ट के बाद आप ले लेंगे, जैसे डेलो को क्रॉस करेगा फिर से। और जो लोग सेफ ट्रेडर्स है वो कोई ना कोई PRICEACTION का वेट करेंगे, जैसे ही कोई मान लीजिए ट्रेंड लाइन के नीचे एक क्लोजिंग दिया, उसके बाद दो तीन कैंडल ऐसा हुआ, उसके बाद तोड़ रहा है, तो आप तुरंत वहां पे ले सकते हैं। ओके, बाकी चिंता मत कीजिए, लाइव ट्रेडिंग में तो हम आएंगे ही, अगर हमारे प्लान के मुताबिक ट्रेड होता है तो बहुत बढ़िया, हम एक साथ ट्रेड कर सकते हैं, ठीक है। ओके, मान लीजिए अभी गैप डाउन ओपन हो जाता है, जो कि पॉसिबिलिटीज कम है। अगर गैप डाउन ओपन हो जाएगा तो फिर से दो सिनेरियोज हो सकता है। यहाँ पे बैंक निफ्टी के पास एक अच्छा खासा एक जोन बना दिया है फिर से बैंक निफ्टी ने, कहीं ना कहीं ये वाला लेवल, तो कहीं ना कहीं आप अगर गैप डाउन ओपन होता है तो चालीस हज़ार पाँच सौ जो राउंड नंबर भी है, क्योंकि परसों एक्सपायरी है चालीस हज़ार पाँच सौ, तो एक्सपायरी के पहले कोई मेजर ब्रेकआउट मतलब नीचे की तरफ का ऑपोजिट साइड का ब्रेकआउट करने में दिक्कत होगा सेलर्स को, क्योंकि बायर्स बहुत हेवीली अभी एक्टिव है। तो चालीस हज़ार पाँच सौ पे अगर बैंक निफ्टी आपको गैप डाउन मिलता है और यहाँ पे कोई बुलिश कैंडल मिलता है, माफ याद रखिएगा बुलिश कैंडल इंपॉर्टेंट है। गैप डाउन ओपन हुआ आप तुरंत मत लीजिए, क्योंकि अगर इस तरह का कैंडल बना दिया रेड तो फिर पूरा खेल गड़बड़ हो जाएगा, ठीक है। तो हम वेट करेंगे कोई बुलिश कैंडल का। बुलिश कैंडल कुछ भी हो सकता है, हैमर हो सकता है, मारूबोजो हो सकता है, डोजी हो सकता है ग्रीन में, कुछ भी बुलिश कैंडल बनेगा उसके ऊपर जैसे निकल जाएगा हम वहां पे बाई करेंगे, डेलो का एसएल, गैप फिलिंग का फर्स्ट टारगेट, एकदम सिंपल हो जाएगा ये अगर गैप डाउन ओपन होता है तो, ठीक है। चालीस हजार पांच सौ याद रखिए। In case gap down open होकर अगर डायरेक्टली इसके नीचे आके कैंडल क्लोज कर देता है तो याद रखिए दोस्तों मार्केट फिर सेंटीमेंट फिर से गड़बड़ हो गया है, मार्केट पे फिर से एक बार गिरावट आएगा, कहां तक, कम से कम चालीस हजार एक सौ, एक सौ बीस तक एक बार मार्केट गिर सकता है। तो अगर बड़ा रेड कैंडल बन जाता है चालीस हजार पांच सौ के नीचे तो उस रेड कैंडल के नीचे तुरंत आप सेल कर दीजिए, डे हाई का एसएल और चालीस हजार एक सौ, दो सौ का आपका टारगेट आ जाएगा। ओके, अब बोलते हैं कि मोस्ट लाइकली सिनेरियो अगर गैप अप ओपन होता है, फिर सेम गैप अप ओपन होगा, हमें कुछ नहीं कर सकते, हमें वेट करना पड़ेगा। गैप अप ओपन होके अगर इनकेस मार्केट जो इसका मेन रेजिस्टेंस आ जाएगा कहीं ना कहीं चालीस हजार एक सौ से लेके चालीस हजार दो सौ, ये इसका मेन रेजिस्टेंस आ जाएगा, ठीक है। राउंड नंबर भी है चालीस हज़ार में, कभी कभी क्या होता है राउंड नंबर को एक झटके में वो तोड़ देता है, ये अगर राउंड नंबर है तो एक झटके में तोड़ के वो नीचे आता है, क्यों? क्योंकि ये बैंक निफ्टी है, यहाँ पे मैनिपुलेशन होता रहता है। यही राउंड नंबर का सिनेरियो अगर क्रिप्टो या फिर फॉरेक्स पे होता तो आप देखते वहीं से रिकैप आ जाता। तो ये चीज़ें से हमसे हमको ये चीज़ हम इंडियन है, हमको पता है कहाँ पे क्या होता है, हमको यहाँ से रेडी रहना पड़ेगा। कभी कभी होता है कि सपोर्ट तोड़ के ही वो तुरंत नीचे आ जाता है, तो इसीलिए हमको उस चीज़ों के लिए रेडी रहना पड़ता है। बैंक निफ्टी है वॉलेटाइल, वो करता है इस तरह का चीज़ें, अब उसको हम बदल नहीं सकते, हमें खुद को बदलना पड़ेगा उसके लिए, ठीक है। तो चालीस हज़ार एक सौ से लेकर चालीस हज़ार दो सौ बहुत इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस हो जाएगा। अगर गैप अप ओपन होके स्लो एंड स्टडी ऊपर जाता रहेगा, आपको एंट्री नहीं मिलेगा, आप कहीं पे भी घुस नहीं सकते, रिस्क रिवार्ड ठीक नहीं रहेगा, आपको वेट करना पड़ेगा। इनकेस अगर चालीस हज़ार एक सौ दो सौ के सामने जाके कोई एम पैटर्न बनता है, बहुत अच्छा पैटर्न होगा। कोई यहाँ पे शूटिंग स्टार मिल जाता है, बहुत अच्छे बात हो जाएगा। कोई यहाँ पे हमें बेयरिश एंगल्फिंग मिल जाता है, बहुत अच्छा बात हो जाएगा। इस तरह का कुछ बेयरिश पैटर्न मिल जाता है, हम वहाँ पे सेल कर देंगे और डे हाई का एसएल देके हम कहीं ना कहीं 840 तक का एक टारगेट ले सकते हैं। और सेफ प्लेयर्स क्या करेंगे, तब तक सेल नहीं करेंगे जब तक ट्रेंड लाइन के नीचे आगे मार्केट क्लोज ना दे दे। ओके, तो बैंक निफ्टी का हर एक सिचुएशन मैंने आप लोगों के साथ समझा दिया है। बाकी अगर और में जानना है तो जल्दी से जल्दी लाइव में जुड़ जाइएगा। लाइव में हम करेंगे कल साढ़े नौ से साढ़े नौ के अंदर ही मैं लाइव में आ जाऊंगा। अच्छा, निफ्टी में एक बार देख लेते हैं हम क्या हुआ था। निफ्टी में मैं आप लोगों के साथ जो चीज़ बताया था कि ट्रेंड लाइन क्या होता है, ये देखिए।
यहाँ पे ट्रेंड लाइन हमने लास्ट दिन इसमें ट्रेड भी लिया था। यहाँ पे देखिए ट्रेंड लाइन इसको फॉलो कर रहा था, एक कैंडल क्लोज किया, उसके बाद रिटेस्ट किया। ये देखिए मैं थोड़ा सा जूम कर देता हूँ तो आपको और अच्छा दिखेगा। यहाँ पे ये लाइव मार्केट पे भी हम एनालाइज कर रहे थे। ये देखिए यहाँ पे ये ट्रेंड लाइन को इस कैंडल ने क्लोजिंग दे दिया, उसके बाद नेक्स्ट कैंडल में देखिए इसने रिटेस्ट भी कर दिया। तो हमने जैसा रिटेस्ट किया हमने यहाँ पे सेल कर दिया, लेकिन थोड़ा सा क्या हुआ था, यहाँ पे नीचे थोड़ा सा सपोर्ट एरिया खड़ा हुआ था, इसको हमने इग्नोर करने की कोशिश किया था, लेकिन जब मार्केट यहाँ पे आके रुक गया तो हम यहाँ से कॉस्ट टू कॉस्ट पे निकल गए। लेकिन चीज मैं आप लोगों को यही समझाने वाला था कि जैसे ही मार्केट ट्रेंड लाइन के नीचे क्लोजिंग होता है उसका ऑपोजिट साइड का ट्रेंड खत्म हो गया। अब ऑपोजिट साइड का ट्रेंड कब आएगा, जब ऊपर के साइड में priceaction आएगा। तो आप देखिए ऊपर के साइड में जैसे priceaction आया तब जाके ऑपोजिट साइड का ट्रेंड एक पकड़ा है मार्केट, ठीक है। लेकिन हमने ये ट्रेड लास्ट पे क्यों नहीं लिया, क्योंकि ये दो बजे के बाद था और कहीं ना कहीं मैं मार्केट पे थोड़ा सा बेयरिश था, इसलिए मैं इस ट्रेड को जाने दिया। ओके, तो निफ्टी में कौन सा लेवल्स आ जाएगा, एक बार फिर से निफ्टी का भी एक बार देख लेते हैं। निफ्टी में बहुत अच्छा एक, मैं सिंपल निफ्टी में एक ही लेवल दूंगा, ज्यादा से ज्यादा हम बैंक निफ्टी का ही ट्रेड लेने की कोशिश करेंगे। निफ्टी में सिर्फ और सिर्फ एक लेवल आता है सत्रह हजार पाँच सौ, बहुत इंपॉर्टेंट लेवल है, क्योंकि निफ्टी में सत्रह हजार पाँच सौ मतलब बहुत बहुत अच्छा एक राउंड नंबर है, ठीक है। 17,500 को गौर से देखिए, अगर मार्केट यहाँ पे जाके कुछ आपको बेयरिश चीजें दिखाता है तो आप वहाँ पे एक बार मार्केट को सेल कर सकते हैं। बाकी हम लाइव में आके एनालिसिस करेंगे। और एक चीज थोड़ा सा ध्यान रखिएगा, मार्केट कुछ हड़बड़ी कर सकता है क्योंकि क्रूड ऑयल बहुत बढ़ गया है, छह परसेंट एक दिन में बढ़ जाना कहीं ना कहीं थोड़ा सा नेगेटिव सिनेरियोज है। तो मार्केट को एक बार देखिए, उसके साथ साथ यूएसडी आईएनआर का भी आप देखेंगे ध्यान से, मैं इस लेवल को हटा देता हूँ तो आप देखेंगे यूएसडी आईएनआर बहुत दिनों से एक ही रेंज में आ रहा है, तो फिर से लोअर वाले चीज में आता है। यूएसडी आईएनआर में ब्रेकआउट से ज्यादा रिवर्सल होता है, क्यों? क्योंकि ये सारे जो इंस्ट्रूमेंट्स है ये बहुत ग्लोबल सेंटिमेंट इंस्ट्रूमेंट है, मतलब ऐसा नहीं होगा कि आपको एक दिन में दस परसेंट अप मिलेगा, ये हमेशा एक रेंज में चलना पसंद करते हैं। तो पॉसिबिलिटीज हो सकता है यूएसडी आईएनआर यहाँ से एक बार थोड़ा सा फिर से एक बाउंस मारे, अगर यूएसडी आईएनआर बाउंस मारेगा, क्रूड ऑयल एक बार फिर से बाउंस मारेगा, तो मार्केट थोड़ा बहुत नीचे आपको अच्छा खासा करेक्शन होता हुआ दिख सकता है, ठीक है। ओके, तो बाकी क्या होगा, बाकी हम लाइव मार्केट पे आके एक बार डिस्कस कर लेंगे। अगर वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज like share और subscribe कीजिए, मेरे चैनल को फॉलो कीजिए, नीचे INSTAGRAM और TELEGRAM पे जुड़ जाइए। और कल का लाइव एनालिसिस, कल live trading मिस मत कीजिएगा, साढ़े नौ से दस के अंदर हम आ जाएंगे, होपफुली साढ़े नौ के अंदर ही आ जाएंगे। बस जुड़े रहिए और चैनल का घंटी दबा दीजिए ताकि मैं आऊँ, जैसे लाइव में हम आ जाए आपको नोटिफिकेशन मिल जाए और एक साथ हम ट्रेडिंग करके बहुत अच्छा पैसा कमा पाए। चलिए आज के लिए इतना ही, टेक केयर एंड बाय बाय।